मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये जंग हमारी जिंदगी के इतने साल छीन लेगी अब सिंदगी काटना बहुत ही मुश्किल हो रहा है बस इस बात कर डर लगा रहता है कि मैं अपने परिवार से कभी नहीं फिल पहूँगा तुम्हें पता हैं तुम्हें तीन हफ्द में कितना काम किया है सिर्फ एक दिन का कैसे चलेगा तुम्हारे बच्चे है कितने दिनों के लिए जाओगे अठारा महीने मैं समझती हूँ वो बावर्ची है जहाज ही नहीं जहाज पर उसका ख्याल रखना मैं उसे कुछ नहीं होने दूँगा सरकार का अधिक्रित आदेश है जंग छिर चुकी है नौर्विजिन व्यापारी जहाजों को जंग के लिए समाग किया जाएगा वो हमें चानवरों के दरख काट डालेंगे पर वो चैल्जी रोट कर आएंगे ना लोग बर रहे हैं नहीं रुकाँ रुकने का फैसला करते हैं तो हमारा वो फैसला हमारे पड़िवारों करीब बच्चों के लिए होगा जाओ तो दर के भाग सकता हो और जिमेदारियों से भागना गलत होगा लगी यह सब बाकियों पर नहीं छोड़ सकता पर अब लगता है वही करना सही होता